स्वाद अनुसार को सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर रेसिपी अपडेट के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए हेलो फ्रेंड्स में तोरल स्वाद अनुसार में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपको एक गुजराती और्थेंटिक डीश सिखा रही हूँ जिसका नाम है गोड़ पापड़ी जो एक स्विट डिश है और हेल्दी पे है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले गैस अन करके तेन से चार बड़े चम्मज गी एड़ करेगे गी जैसा ही मेल्ट होता है हम इसमें एक कब गेहु काटा एड़ करेगे हमें इससे दीमी आज़ पे करिबन पाँच से छे मिनिक तक बुनना है हम इसमें एक से दो चम्मज गी और एड़ करेगे ताकि हमारी गोड़ पापड़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए यह रेसिपी में हमने शक्कार नहीं डाली है इसलिए यह रेसिपी बहुत ही हेल्दी है हमें इसे कॉंस्टेंट चलाते रहना है इसे हमें लाइट ब्राउन तो होने तक पकाना है आटा अच्छे से बुन गया है अब हम गेस बंद करेगे अब हम इसमें जितना हमने आटा लिया था उतना ही गूड एड करेगे हमने गेस बंद कर दिया है क्योंकि अगर गेस चालू रखेगे तो गूड हमारा मेल्ट हो जाएगा हम गूड को दिरे दिरे एड करेगे ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए गोल पापड़ी रेडी हो चुकी है अब हम इसे ठंडा करने के लिए ट्रे में सेट करने के लिए रखेंगे तो ट्रे को सबसे पहले ग्रीस करेगे थोड़ा सा गी लेके मैंने ट्रे को अच्छे से ग्रीस कर लिया है अब हम गोल पापड़ी को इसमें निकालेंगे गोल पापड़ी जब तक गरम है तब तक ही हम इसके टिसीज कर लेंगे तो तैयार है गोल पापड़ी इससे आप आदे गंटे के लिए रूम टेंपरेचर पे सेट कीजिए यह रेसिपी सर्दियों के मौसम में बहुत ही गुणकारी होती है तो आप जरूर बनाईए अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई तो आप जरूर कोमेंट्स कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए स्वाधन उसार को